ओम स्रीगनी सायन अमदोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 मई रविवार की रासी फल के बारे में कि यह दिन में रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन रासी वालों के लिए रविवार का दिन सबसे पहले बात क अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तों इस समय आप निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बदनना चाहें तो उसमें भी आपको आज सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों साथी साथ आज आपको आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारे छित्र में कई कारों के लिए आ अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तों आज का समय आर्थिक द्रश्टिकोंड से आप के लिए बहुती अच्छा समय हैं क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तों साती सात आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार औ आध्यात्मिक के छित्र में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे परणामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साती सात इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों द्वारा भी आपके कारों को सरहारा जा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती द्वारा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच अनबन हो सकती है इसलिए आज आप किरोध पर नियंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यत्था विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तो आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत नि अन्यता इस्थिती आपके विपरीत हो सकती है इसलिए दोस्तो तैयार हो जाईए और संभवनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय है इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आवशक्ता पढ़ सकती है जिहां दोस्तो कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिससे सारारिक तथा मानसिक रूप से आज आप एस्वस्त का अनुबब कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास क सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्दी हो सकती हैं लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तो आपके प्रेम जीवन में आज बाहर आएगी आपको जरूत हैं तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाइत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रेतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आज आप शेयर कर स प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती शानभूती आज हो सकती है तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शांती, शदबाब, रोमांस आदी का आज समावेश होगा। दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है। दोस्तो बात करते हैं जब का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है। दोस्तो कारे छेत्र में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शेय करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कार्रे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और विजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त आज आप अच्छा धनलाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जह दोस्तो भार की कमपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं साती सात विध्यारतियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नई योजनाएं बनाएंगे जिन में उनको अवस्चे ही सफल तप्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं दोस्तो बात करते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके स बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिसानियां कुछ हद तक कम हो सकती हैं दोस्तो साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें व्याम करें सुष्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश पाई क क्या हैं दोस्तो आज आप इस नान आदी से निर्वत्र होने के बाद मचलियों को आटे की गोलिया बना कर खिलाएं और मनीमन भगवान शुरदेव का आप इस मरण करते रहें जहां दोस्तो ऐसा करने से भगवान शुरदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगे और आपको शीगर ही सुब फलू की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार्रे वहुत यासनी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको नवाद